मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। ये बखत आप मन 2021 के विदाई और 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे होहू। एक नवा बछर में हर मनखे, हर संस्था अवैया बछर में कुछ अच्छा करे के, सुघर बने के संकल्प लेथे। पाछू सात बछर ले हमर ये मन की बात घलो मनखे के, समाज के, देश के सुघरई ला उजागिर करके अउ अच्छा करे, अउ सुघर बने के प्रेरणा देवत आए हे। ये सात बछर में मन की बात करत हुए मैं सरकार के उपलब्धि के चर्चा घलो कर सकत रहेंव। आप मन ला बने लगतिस, आप मन घलो सराहे होतेव। फिर ये मोर कईयों दशक के अनुभव है कि मीडिया के जगर मगर ले दुरिहा, अखबार के सुर्खी ले दूर कोटि कोटि मनखे हैं जिन मन कुछु बहुते अच्छा करत हैं। वो मन देश के अवैया काली खातिर अपन आज ला खपावत हैं। वो मन देश के अवैया पीढ़ी खातिर अपन प्रयास ऊपर आज जीव जान ले जुटे रहिथे। ऐसे लोगन के गोठ बहुते संतोष देथे, गहिर प्रेरणा देथे। मोर खातिर मन की बात हमेशा ले ऐसनेच मनखे मन के प्रयास ले भरे हुए, खिले हुए, सजे हुए एक सुंदर बगीचा रहे हे। और मन की बात में हर महीना मोर प्रयास यही बात के होथे कि वो बगीचा के कौन से पंखुड़ी आप मन के बीच में लेके आवाऊं। मोला खुशी है कि हमर बहुरत्ना वसुंधरा के पुण्य काम के अविरल प्रवाह सरलग बोहावत रहिथे। और आज जब देश अमृत महोत्सव मनावत हे त ये जेन जनशक्ति है, जन जन के शक्ति है, ओखर उल्लेख, ओखर प्रयास, ओखर परिश्रम भारत के और मानवता के उज्जर भविष्य खातिर एक रकम ले गारंटी देथे। संगवारी हो, ये जनशक्ति के ताकत है, सब्बो के प्रयास है कि भारत सौ बच्छर में आए सबले बड़का महामारी ले लड़ सकिस। हम हर मुश्किल बखत में एक दूसरा के संग एक परिवार कस खड़े होएन। अपन मोहल्ला या शहर में कोनो के सहायता करना होवय, जेखर ले जेन बनिस ओखर ले ज्यादा करे के प्रयास करिस। आज विश्व में टीकाकरण के जेन आंकड़ा है ओखर तुलना भारत ले करन त लगथे कि देश ह कतका अभूतपूर्व काम करे हे, कतका बड़का लक्ष्य प्राप्त करे हे। टीका के 140 करोड़ खुराक के पड़ाव ल पार करना प्रत्येक भारतवासी के अपन उपलब्धि है।
ये प्रत्येक भारतीय के व्यवस्था ऊपर भरोसा ला दिखाथे, विज्ञान ऊपर भरोसा दिखाथे, वैज्ञानिक मन ऊपर भरोसा दिखाथे और समाज के प्रति अपन दायित्व ला निभावत हम भारतीय मन के इच्छा शक्ति के प्रमाण घलो हे। फिर संगवारी हो, हमन ला ये घलो ध्यान रखना है कि कोरोना के एक ठन नवा वेरिएंट दस्तक दे चुके हे। पाछू दू बछर के हमर अनुभव है कि ये वैश्विक महामारी ला पराजित करे खातिर एक नागरिक के रूप में हमर खुद के प्रयास बहुत महत्वपूर्ण है। ये जेन नवा ओमिक्रॉन वेरिएंट आए हे, ओखर अध्ययन हमर वैज्ञानिक मन सरलग करत हें। रोजीना नवा आंकड़ा उन मन ला मिलत हे, उनखर सुझाव ऊपर काम होवत हे। ऐसन म खुद के सजगता, स्वयं के अनुशासन कोरोना के ये वेरिएंट के विरुद्ध देश के बहुते बड़का ताकत हे। हमर सामूहिक शक्ति कोरोना ला परास्त करही। इही दायित्व बोध के संग हमन ला 2022 में प्रवेश करना है। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, महाभारत के युद्ध के बखत में भगवान श्री कृष्ण ह अर्जुन ला कहे रहिन, नभः स्पृशम दीप्तम, माने गरब के संग आगास ला छूना। ये भारतीय वायुसेना के आदर्श वाक्य घलो है। माँ भारती के सेवा में लगे अनेक जिंदगी मन आगास के ये बुलंदी ला रोज गरब ले छूथें, हमन ला बहुत कुछ सिखोथें। ऐसने एक जिंदगी रहीस ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह के। वरुण सिंह वो हेलीकॉप्टर उड़ावत रहिन जेन इही महीना तमिलनाडु में दुर्घटना के शिकार हो गए रहिस। ये दुर्घटना में हमन देश के पहली सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनखर पत्नी समेत कईयों वीर मन ला खो देन। वरुण सिंह घलो कई दिन तक मौत ले जांबाजी रे लड़िन, लेकिन फिर वो मन घलो हमन ला छोड़ के चल देन। वरुण जब अस्पताल में रहिन वो बखत मैं सोशल मीडिया में कुछ ऐसे देखेंव जेन मोर हृदय ला छू गईस। ये बछर अगस्ते में उन मन ला शौर्य चक्र दे गे रहिस। ये सम्मान के बाद उन मन अपन स्कूल के प्राचार्य ला एक ठन चिट्ठी लिखे रहिन। ये चिट्ठी ला पढ़ के मोर मन में पहली विचार यही आइस कि सफलता के फुलिंग में पहुंच के घलो वो मन जड़ ला सींचना नहीं भुलाइन। दूसर कि जब उनखर पास खुशी मनाए के बखत रहीस त उनमन अवैया पीढ़ी के चिंता करिन।
वो मन चाहत रहिन कि जेन स्कूल म वो पढ़िन, उहाँ के विद्यार्थी मन के जिंदगी घलो एक उत्सव बनय। अपन पाती म वरुण सिंह जी मन अपन पराक्रम के बखान नहीं करिन, भलुक अपन असफलता के बात करिन। कइसे वो मन अपन कमी मन ला सक्षमता म बदलिन, एखर बात करिन। ये पाती म एक जगह उनमन लिखे हैं, औसत दर्जा के होना ठीक बात है। स्कूल म जम्मो मन उत्तम नहीं हो सकंय अउ जम्मो मन नब्बे प्रतिशत अंक नहीं पा सकंय। अगर आप मन पाथव त ये एक अद्भुत उपलब्धि होही अउ एखर सराहना होना चाहिए। फिर जब आप मन ऐसे नहीं कर पावव त झन सोचव कि एखर मतलब है कि आप मन औसत दर्जा के हव। आप मन स्कूल म औसत दर्जा के हो सकत हव, फिर ये अवैया जिंदगी म होवैया जिनिस के मापदंड नहीं है। अपन आवाज ल चिन्हव। ये कला, संगीत, ग्राफिक डिजाइन, साहित्य आदि कोनो क्षेत्र म आप मन काम करव, समर्पित रहव, अपन सर्वोत्तम देवव। ये सोचत सुते बर झन जावव कि मैं अउ ज्यादा प्रयास कर सकत रहेंव। संगवारी हो, औसत ले असाधारण बने के उनमन जेन मंतर दिए हैं वो घलो ओतके महत्वपूर्ण है। इही पाती म वरुण सिंह मन लिखे हैं, आशा ला झन छोड़व। कभू झन सोचव कि आप मन जेन करना चाहत हव ओमे अच्छा नहीं हो सकव। ये सुभित्ता ले नहीं आही, एखर बर बखत अउ प्रयास के बलिदान दे ल पड़ही। मैं औसत रहेंव अउ आज मैं अपन जीविका के सबले कठिन मील के पत्थर म पहुंचे हंव। झन सोचव कि बारहवीं बोर्ड परीक्षा के अंक ये निर्णय करय कि आप मन जिंदगी म का पा सकत हव। अपन आप म भरोसा करव अउ वो दिशा म प्रयास करव। वरुण ह लिखे रहिन कि अगर वो मन एक भी विद्यार्थी ला प्रेरणा दे सकंय त ये बहुत होही। फिर आज मैं कहना चाहत हूँ, वो मन जम्मो देश ला प्रेरित करे हैं। उनखर पाती भले खाली विद्यार्थी मन ले बात करत होवय, फिर उनमन हमर जम्मो समाज ला संदेशा दे हैं। संगवारी हो, हर बछर मैं अइसने विषय ऊपर विद्यार्थी मन संग परीक्षा पर चर्चा करथौं। ये बछर घलो परीक्षा ले पहली मैं विद्यार्थी मन संग चर्चा करे के योजना बनावत हवं। ये कार्यक्रम खातिर दू दिन बाद 28 दिसंबर ले माई जी ओ वी डॉट इन म पंजीयन घलो शुरू होवइया हे। ये पंजीयन 28 दिसंबर ले 20 जनवरी तक चलही।
एखर बर नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी, शिक्षक अउ पालक मन खातिर ऑनलाइन प्रतियोगिता घलो आयोजित होही। मैं चाहूं कि आप जम्मो मन एमे खचित हिस्सा लेवव। आप मन ले भेंट करे के मौका मिलही। हम जम्मो मन मिल के परीक्षा, कैरियर, सफलता और विद्यार्थी जीवन ले जुड़े अनेक पहलू ऊपर मंथन करबो। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, मन की बात म मैं आप मन ला कुछ सुनावत हवं जेन सीमा के पार कहूं बहुते दूर ले आए हे। ये आप मन ला आनंदित करही अउ हैरान घलो कर देही।
वन्दे मातरम् वन्दे मातरम्। सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरम्। वन्दे मातरम्। शुभ्रज्योत्स्नां पुलकितयामिनीं फुल्लकुसुमितं द्रुमदलशोभिनीं सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदं वरदं मातरम्। वन्दे मातरम्। वन्दे मातरम्।
मोला पूरा विश्वास हे कि ये सुन के आप मन ल बहुते अच्छा लगे होही, गरब के अनुभूति होए होही। वंदे मातरम म जेन भाव समाए हे वो हमन ला गरब अउ जोश ले भर देथे। संगवारी हो, आप मन ये खचित सोचत होहू कि आखिर ये सुंदर वीडियो कहाँ के हे, कौन देश ले आए हे। एखर जवाब आप मन के हैरानी अउ बढ़ा देही। वंदे मातरम प्रस्तुत करैया ये विद्यार्थी मन ग्रीस के हैं। उहाँ ये मन इलिया के हाई स्कूल म पढ़थें। ये मन जेन सुंदरता अउ भाव के संग वंदे मातरम गाए हैं वो अद्भुत अउ सराहनीय है। ऐसने प्रयास दू देश के लोगन मन ला अउ नजीक लानथे। मैं ग्रीस के ये छात्र छात्रा अउ उनखर शिक्षक मन के अभिनंदन करत हूँ।
आजादी के अमृत महोत्सव के दौरान करे गे उनखर प्रयास के सराहना करत हौं। संगवारी हो, मैं लखनऊ के रहइया नीलेश जी के एक पोस्ट के चर्चा करना चाहत हौं। नीलेश जी ह लखनऊ म होए एक अनूठा ड्रोन शो के बड़ प्रशंसा करे हें। ये ड्रोन शो लखनऊ के रेसिडेंसी क्षेत्र म आयोजित करे गइस। अठारह के पहली स्वतंत्रता संग्राम के गवाही रेसिडेंसी के दीवाल ऊपर आज घलो दिखथे। रेसिडेंसी म होए ड्रोन शो म भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के आने आने पहलू मन ला जीवंत बनाए गे हे। चाहे चौरी चौरा आंदोलन हो, काकोरी ट्रेन के घटना हो या फिर नेताजी सुभाष के अदम्य साहस और पराक्रम, ये ड्रोन शो ह सब्बो के मन जीत लेइस। आप मन घलो इही रकम अपन शहर के, गांव के आजादी के आंदोलन ले जुड़े अनूठा पहलू लोगन मन के आघू म ला सकत हव। एमे तकनीकी के घलो बने सहायता लिए जा सकत हे। आजादी के अमृत महोत्सव हमन ला आजादी के लड़ाई के स्मृति ला जिए के मौका देथे, ओला अनुभव करे के अवसर देथे। ये देश खातिर नवा संकल्प लेके कुछ कर गुजरे के इच्छा शक्ति दिखाए के प्रेरक उत्सव है, प्रेरक अवसर है। आवो स्वतंत्रता संग्राम के महान विभूति मन ले प्रेरित होवत रही, देश खातिर अपन प्रयास औ मजबूत करत रही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, हमर भारत कईयों असाधारण प्रतिभा मन ले संपन्न हवय, जिनखर कृतित्व आने मनखे मन ला कुछु करे खातिर प्रेरित करथे। ऐसने एक मनखे हे तेलंगाना के डॉक्टर कुरेला विठलाचार्य जी। इनखर उम्र चौरासी बछर हे। विठलाचार्य जी एखर उदाहरण हे कि जब बात अपन सपना पूरा करे के हो त उम्र कोनो मायना नहीं रखय। संगवारी हो, विठलाचार्य जी के बचपन ले एक ठन इच्छा रहिस कि वो मन एक बड़का पुस्तकालय खोल सकें। देश तब गुलाम रहिस। कुछ परिस्थिति ऐसे रहिस कि नानपन के वो सपना तब सपने बन के रही के रहिस। समय के संग विठलाचार्य जी व्याख्याता बनिन, तेलुगु भाषा के गहन अध्ययन करिन और उही मा कईयों रचना के सृजन घलो करिन। छह सात बछर पहली वो मन एक घांव फेर अपन सपना पूरा करे बर जुटिन। उन मन खुद के किताब मन संग पुस्तकालय के शुरुआत करिन। अपन जिंदगी भर के कमाई ओमे लगा देन।
धीरे धीरे लोगन मन जुड़त गइन अउ योगदान करत गइन। यदाद्री भुवनागिरी जिला के रमन्नापेट मंडल के ये वाचनालय म करीबन दू लाख पुस्तक हे। विठलाचार्य जी कहिथें कि पढ़ई ल लेके उन मन जेन मुश्किल के सामना करिन, वो कोनो अउ ल झन करना पड़य। उन मन ला आज ये देख के बहुते अच्छा लगथे कि बड़का संख्या म विद्यार्थी मन ला एखर लाभ मिलत हे। उनखर प्रयास ले प्रेरित होके गांव के दूसर लोगन मन घलो पुस्तकालय बनाए म जुट गे हैं। संगवारी हो, किताब खाली ज्ञाने नइ देवय, भलुक व्यक्तित्व घलो संवारथे, जिंदगी ला घलो गढ़थे। किताब पढ़े के शौक एक अद्भुत संतोष देथे। आजकल मैं देखत हंव कि लोगन ये बहुते गरब ले बताथें कि ये बछर मैं कतेक किताब पढ़े हंव। अब आघू मोला कतका किताब अउ पढ़ना हे। ये एक अच्छा सिलसिला है, जेला अउ बढ़ाना चाही। मैं घलो मन की बात के सुनइया मन ले कहूँ कि आप मन ये बच्छर के अपन वो पांच किताब मन के बारे म बतावव, जेन आप मन के पसंद के रहे हे। ये रकम ले आप 2022 म आने पाठक मन ला अच्छा किताब चुने म घलो सहायता कर सकहू। ऐसे बखत म जब हमर स्क्रीन टाइम बढ़त हे, पुस्तक पढ़ना ज्यादा ले ज्यादा प्रचलित बनय, एखर खातिर घलो हमन ला मिल के प्रयास करना होही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, हाले म मोर ध्यान एक दिलचस्प प्रयास कोति गेइस। ये कोशिश हमर प्राचीन ग्रंथ अउ सांस्कृतिक मूल्य ल भारते म नइ, भलुक दुनिया भर म लोकप्रिय बनाए के हे। पुणे म भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट नांव के एक केंद्र हे। ये संस्थान ह आने देश के लोगन मन ल महाभारत के महत्व ले परिचित कराए खातिर ऑनलाइन कोर्स शुरू करे हे। आप मन ये जान के हैरान हो जाहू कि ये पाठ्यक्रम भले अभीचे शुरू करे गे हे, फेर एमे जेन सामग्री पढ़ाए जाथे, ओला तियार करे के शुरुआत सौ बछर ले पाछू होए रहिस। जब संस्थान ह एखर ले जुड़े पाठ्यक्रम शुरू करिस, तब ओला जबरदस्त प्रतिक्रिया मिलिस। मैं ये शानदार पहल के चर्चा इही पाय के करत हंव, ताकि लोगन मन ला पता चलय कि हमर परंपरा के आने आने पहलू मन ला कोन रकम ले आधुनिक तरीका ले प्रस्तुत करे जात हे। सात समंदर पार बैठे लोगन तक एखर लाभ कइसे पहुंचय, एखर खातिर घलो अभिनव तरीका अपनाए जावत हे। संगवारी हो, आज दुनिया भर म भारतीय संस्कृति के बारे म जाने के दिलचस्पी बाढ़त हे।
आने आने देश के लोगन मन न सिर्फ हमर संस्कृति के बारे म जाने खातिर उत्सुक हें, भलुक ओला बढ़ाए म घलो सहायता करत हें। अइसने एक मनखे हे Serbian scholar doctor Momir Nikic. इन मन एक द्विभाषीय संस्कृत सर्बियन शब्दकोश तैयार करे हैं। ये शब्दकोश म सम्मिलित करे गे संस्कृत के सत्तर हजार ले ज्यादा शब्द मन के सर्बियन भाषा म अनुवाद करे गे हे। आप मन ल ये जान के अउ अच्छा लगही कि डॉक्टर निकिच ह सत्तर बछर के उमिर म संस्कृत भाखा सीखे हैं। वो मन बताथें कि एखर प्रेरणा वो मन ल महात्मा गांधी के लेख पढ़ के मिलिस। इही रकम के उदाहरण मंगोलिया के तिरानबे बछर के प्रोफेसर जे गेंधे धर्म के घलो हे। पाछू चार दशक म उनमन भारत के करीबन चालीस जुन्ना ग्रंथ, महाकाव्य अउ रचना मन के मंगोलियन भाखा म अनुवाद करे हें। अपन देश म घलो इही रकम के जज्बा के संग बहुत लोगन मन काम करत हें। मोला गोवा के सागर मुले जी के प्रयास के बारे म घलो जाने ला मिले हे, जेन मन सैकड़ों बछर जुन्ना कावी चित्रकला ला लुप्त होए ले बचाए म जुटे हैं। कावी चित्रकला भारत के प्राचीन इतिहास ला अपन आप म समोए हे। असल म काव के अर्थ होथे लाल माटी। प्राचीन काल म ये कला म लाल माटी के प्रयोग करे जात रहिस। गोवा म पुर्तगाली शासन के दौरान उहां ले पलायन करइया लोगन मन ह आने राज्य के लोगन मन के घलो ये अद्भुत चित्रकला ले परिचय कराइन। समय के साथ ये चित्रकला लुप्त होवत रहिस, फिर सागर मुले जी ह ये कला म नवा जीव फूंक देइन। उनखर प्रयास ल भरपूर सराहना घलो मिलत हे। संगवारी हो, एक नानकुन प्रयास, एक नानकुन कदम घलो हमर समृद्ध कला के संरक्षण म बहुते बड़का योगदान दे सकत हे। अगर हमर देश के लोगन मन ठान लेवंय त देश भर म हमर प्राचीन कला मन ल सजाए, संवारे अउ बचाए के जज्बा एक जन आंदोलन के रूप ले सकत हे। मैं यहाँ कुछे प्रयास मन के बारे म गोठ करे हंव। देश भर म ये रकम के अनेकों प्रयास होवत हे। आप मन एखर जानकारी नमो ऐप के माध्यम ले मोर तक खचित पहुंचावव। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, अरुणाचल प्रदेश के लोगन मन बछर भर ले एक अनूठा अभियान चलाए हैं अउ ओला नाव दे हैं अरुणाचल प्रदेश एयरगन सरेंडर अभियान। ये अभियान म लोगन मन स्वेच्छा ले अपन एयरगन सरेंडर करत हें। जानथव काबर? ताकि अरुणाचल प्रदेश म चिरई चिरगुन मन के अंधाधुंध शिकार रुक सकय। संगवारी हो, अरुणाचल प्रदेश चिरई चिरगुन के 500 ले ज्यादा प्रजाति के घर हे। एमे कुछ ऐसे देशी प्रजाति घलो सम्मिलित हे, जेन दुनिया म कहूं अउ नइ पाए जाए। फिर धीरे धीरे अब जंगल म चिरई चिरगुन के संख्या म कमी आए लगे हे। एला सुधारे खातिर अब ये एयरगन सरेंडर अभियान चलत हे। पाछू कुछ महीना म पहाड़ ले मैदानी इलाका तक, एक समाज ले दूसर समाज तक, राज्य म हर तरफ लोगन मन एला खुला मन ले अपनाए हें। अरुणाचल के लोगन मन अपन मर्जी ले अब तक 1600 ले ज्यादा एयरगन सरेंडर कर चुके हैं। मैं अरुणाचल के लोगन मन के ये खातिर प्रशंसा करत हौं, उनखर अभिनंदन करत हौं। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, आप जम्मो मन कोती ले 2022 ले जुड़े बहुत अकन संदेशा अउ सुझाव आए हे। एक विषय हर बारी कस अधिकतर लोगन मन के संदेशा म हे, ये हे स्वच्छता अउ स्वच्छ भारत के। स्वच्छता के ये संकल्प अनुशासन ले, सजगता ले अउ समर्पण ले पूरा होही। हम एनसीसी कैडेट द्वारा चालू करे गे पुनीत सागर अभियान म घलो एखर झलक देख सकत हन। ये अभियान म तीस हजार ले ज्यादा एनसीसी कैडेट सम्मिलित होइन। एनसीसी के ये कैडेट मन बीच के सफाई करिन, उहां ले प्लास्टिक कचरा हटा के रिसाइकलिंग खातिर इकट्ठा करिन। हमर बीच मन, हमर पहाड़ मन हमर घूमे लायक तभे होही जब उहां साफ सफाई होही। बहुत अकन मनखे मन कोनो ठिया म जाए के सपना जिंदगी भर देखथें, फिर जब उहां जाथें त जाना अनजाना म कचरा घलो फैलाथें। ये हर देशवासी के जिम्मेवारी है कि जेन जगह हमला अतका खुशी देथे, हम ओला अस्वच्छ झन करन। संगवारी हो, मोला साफ वाटर नाव ले एक स्टार्टअप के बारे में पता चले है, जेन ला कुछ युवा मन शुरू करे हैं। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के सहायता ले लोगन मन ला उनखर इलाका म पानी के शुद्धता और गुणवत्ता ले जुड़े जानकारी देही। ये स्वच्छता के ही अगला चरण है। लोगन मन के स्वच्छ और स्वस्थ भविष्य खातिर ये स्टार्टअप के महत्तम ला देखत एला एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार घलो मिले है। संगवारी हो, एक कदम स्वच्छता की ओर ये प्रयास में संस्था हो या सरकार, सब्बो मन के महत्वपूर्ण भूमिका है।
आप मन जानथव कि पहिली सरकारी दफ्तर म पुराना फाइल अउ कागज के कतका ढेर रहत रहिस। जब ले सरकार ह जुन्ना तौर तरीका ला बदलना शुरू करिस, ये फाइल अउ कागज के ढेर डिजिटाइज होके कंप्यूटर के फोल्डर म समावत जाथे। जतका जुन्ना अउ लंबित सामग्री हवय, ओला हटाए खातिर मंत्रालय अउ विभाग म विशेष अभियान घलो चलाए जाथे। ये अभियान ले कुछ बड़ रुचिकर बात निकले हे। पोस्टल विभाग म जब ये सफाई अभियान चलिस, त उहाँ के कबाड़ खाना पूरा खाली हो गिस। अब ये कबाड़ खाना ला कोर्टयार्ड अउ कैफेटेरिया म बदल दे गे हे। एक अउ कबाड़ खाना दुपहिया खातिर पार्किंग स्थल बना दिए गे हे। इही रकम पर्यावरण मंत्रालय ह अपन खाली होए कबाड़ खाना ला वेलनेस सेंटर म बदल दिए हे। शहरी कार्य मंत्रालय ह तो एक स्वच्छ एटीएम घलो लगाए हे। एखर उद्देश्य हे कि लोगन मन कचरा देवंय अउ बदला म नगदी लेके जाएं। नागरिक उड्डयन मंत्रालय के विभाग मन ह पेड़ ले गिरइया सूखा पत्ता अउ जैविक कचरा ले कंपोस्ट खातू बनाना चालू कर दे हें। ये विभाग रद्दी पेपर ले स्टेशनरी घलो बनाए के काम करत हे। हमर सरकारी विभाग घलो स्वच्छता जइसे विषय म अतका अभिनव हो सकत हे। कुछ बछर पाछू तक कोनो ला एखर भरोसा घलो नइ रहिस, फेर आज ये व्यवस्था के हिस्सा बनत जात हे। इही देश के नवा सोच हे, जेखर नेतृत्व जम्मो देशवासी मन मिल के करत हें। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, मन की बात म ये बारी घलो हमन ढेरक विषय म बात करेन। हर बारी कस एक महीना बाद हम फेर मिलबो। फेर 2022 म हर नवा शुरुआत अपन सामर्थ्य ल चिन्हे के एक मौका घलो नानथे। जेन लक्ष्य के पहिली हमन कल्पना घलो नहीं करत रहेन, आज देश उनखर खातिर प्रयास करत हे। हमर यहाँ कहे गे हे, अक्षणशः कणशश्चैव विद्याम अर्थम च साधयेत, क्षणे नष्टे कुतो विद्या, कणे नष्टे कुतो धनम। माने जब हमन ला विद्या प्राप्त करना हो, कुछु नवा सीखना हो, करना हो, त हमन ला हर एक क्षण के उपयोग करना चाहिए। और जब हमन ला धन कमाना होवय, माने उन्नति प्रगति करना होवय, त हर एक कण के माने हर संसाधन के समुचित उपयोग करना चाहिए। काहे कि क्षण के नष्ट होए ले विद्या और ज्ञान चले जाथे और कण के नष्ट होए ले धन और प्रगति के रद्दा बंद हो जाथे। ये बात हम जम्मो देशवासी मन खातिर प्रेरणा है।
हमन ल कतका कुछ सीखना हे, नवा नवा आविष्कार करना हे, नवा नवा लक्ष्य हासिल करना हे। इही पाय के हमन ल एक क्षण गंवाए बिना लगना होही। हमन ल देश के विकास ल नवा फुलिंग म लेके जाना हे। इही पाय के हमन ल अपन हर संसाधन के पूरा उपयोग करना होही। ये एक रकम ले आत्मनिर्भर भारत के मंतर घलो हे। काहे कि हम जब अपन संसाधन के सही उपयोग करबो, ओला व्यर्था नहीं होवन देबो, तभे हम स्थानीय के ताकत पहिचानबो, तभे त देश आत्मनिर्भर होही। इही पाय के आवव हम अपन संकल्प ल दोहरावन कि बड़का सोचबो, बड़का सपना देखबो अउ ओला पूरा करे खातिर जीव जान लगा देबो। अउ हमर सपना खाली हमरे मन तक सीमित नहीं होही। हमर सपना ऐसे होही जेमे हमर समाज अउ देश के विकास जुड़े होवय। हमर प्रगति ले देश के प्रगति के रद्दा खुलय अउ एखर खातिर हमन ला आजे लगना होही, बिना एक क्षण गंवाए, बिना एक कण गंवाए। मोला पूरा भरोसा है कि यही संकल्प के संग अवैया बच्छर म देश आगू बढ़ही और 2022 एक नवा भारत के निर्माण के स्वर्णिम पन्ना बनही। यही विश्वास के संग आप जम्मो मन ला 2022 के ढेरन शुभकामना। गाड़ा गाड़ा धन्यवाद।